नमस्कार, दस मिनट Kitchen में आपका स्वागत है। आज मैं आपको इतनी पावरफुल होम रेमेडी बता रही हूँ जिससे नजला, जुकाम, सिर दर्द, आधा सीसी का दर्द सब सही हो जाता है। सर्दियां आ रही हैं तो जुकाम की, एलर्जी की, नजला की प्रॉब्लम बढ़ेगी। आयुर्वेद में कहा जाता है कि ये सब दिमाग की कमजोरी से सारी बीमारियां होती हैं। ये पढ़ने वाले बच्चों के लिए बहुत अच्छी है, जिनकी याददाश्त तो बहुत कमजोर है, बार-बार भूल जाते हैं, ऐसे स्टूडेंट्स को देने के लिए ये होम रेमेडी बहुत अच्छी है। जिनके कमर में दर्द बहुत होता है उनके लिए भी ये बहुत फायदेमंद है। आप देखिए, हमने बादाम लिए हैं। बादाम में vitamin E, zinc, calcium, magnesium, omega three जैसी चीजें उपलब्ध है, तो ये बहुत फायदा करता है। जो अनिद्रा के शिकार हैं, जिनको नींद नहीं आती है, खसखस लिया है हमने, तो इसमें भरपूर मात्रा में फाइबर होता है। खसखस का सेवन करने से बहुत जल्दी नींद आती है और सुबह मोशन क्लियर हो जाता है। आप ये सोचें कि एक दो दिन खाने से फायदा हो जाएगा तो नहीं, कम से कम आयुर्वेदिक दवाई जो है, जो होम रेमेडी है, उसका आपको एक महीना तो सेवन करना ही पड़ेगा, तब रिजल्ट आएगा। कहते नहीं है कि हमारी हिंदुस्तानियों की रसोई में आयुर्वेद भरा पड़ा है, बस जरूरत ये है कि कौन सी चीज डालने से क्या बनता है। जैसे हम खाना बनाते हैं, बेसन की कढ़ी बनाते हैं, दाल से करायल बनाते हैं, उसी तरह से ये होम रेमेडी भी है। खसखस में एंटीऑक्सीडेंट बहुत ज्यादा होते हैं। ये काली मिर्च आंखों के लिए बहुत अच्छी है। ये सफेद मिर्च लिए मैंने, ये भी बहुत अच्छी है आंखों के लिए। सांस की जिसको प्रॉब्लम है उसके लिए इलायची बहुत अच्छी है। तो आइए अब हम बताते हैं आपको कि होम रेमेडी बनाने के लिए हमने क्या-क्या लिया है। तीन चम्मच घी लिया है, एक चम्मच सफेद मिर्च ली है, इसको दक्षिणी मिर्च भी बोलते हैं। चार चम्मच खसखस लिया है और बादाम लिए हैं एक बाउल, तीन चार चम्मच चीनी ली है, दस बारह इलायची ली है और थोड़ी सी काली मिर्च ली है। आइए अब हम इसको बनाना शुरू करते हैं। इन सारी चीजों को तो एक साइड में रख देंगे। घी है, काली मिर्च है, सफेद मिर्च है, इलायची है, चीनी है, ये सब बाद में काम में आएंगे। सबसे पहले तो बादाम डालेंगे इसमें, बारह घंटे के लिए भिगो देंगे। अब हम खसखस डालेंगे इसमें। खसखस हमने अच्छी तरह से साफ करके लिए, धोके धूप में सुखा के फिर लिए। इसको भी बारह घंटे के लिए भिगो देंगे।
बादाम को कम से कम 12 घंटे ही भिगोना चाहिए और इसको भी, इससे ये बहुत ज़्यादा फायदा करती है। जिन बच्चों को सांस की प्रॉब्लम है उनके लिए भी ये होम रेमेडी बहुत अच्छी है। सर्दियां आ रही हैं इसलिए मैंने सोचा कि सबसे पहले यही बना के आप लोगों को बताऊं, क्योंकि बचपन में मैंने भी खाई है। मेरी भी दादी हमको बना के बहुत खिलाया करती थी, वो सारी चीजें याद हैं तो आप लोगों के साथ शेयर करना चाहती हूँ। आप भी खाइए, अपने बच्चों को भी खिलाइए। ये सब घर की चीजें बहुत फायदा करती हैं। अगर आपने ये रेमेडी नियमित तीन महीने तक बच्चों को खिला दी या बड़ों ने खा ली तो बड़ों के अंदर तो ताकत बहुत आएगी और बहुत छोटे बच्चे हैं उनका चश्मा तक उतर जाएगा, क्योंकि काली मिर्च और दक्षिणी मिर्च इतनी फायदा करती है, आंखों के लिए अमृत है। बारह घंटे भिगोने के बाद बादाम हमने इस तरह से छील लिए हैं और खसखस भी फूल गई है हमारी। हम एक मिक्सी का जार लेंगे और इसमें ये डालेंगे। आप जार का साइज क्वांटिटी के हिसाब से देख लें। अगर बादाम और खसखस ज़्यादा है तो आप मीडियम जार ले लें, हमारा कम है तो हमने छोटा लिया है। अब हम इसमें बादाम डालेंगे, सफ़ेद मिर्च, काली मिर्च, हरी छोटी इलायची। अगर किसी को हड्डियों की प्रॉब्लम है तो बादाम में कैल्शियम भी बहुत होता है। दांत में दर्द होता है, पैर में, घुटने में दर्द होता है, इस रेमेडी का सेवन करने से हंड्रेड परसेंट बीमारियों का इलाज है, ये समझ लीजिए। पढ़ने वाले बच्चों को तो जरूर देना चाहिए। याददाश्त इतनी अच्छी हो जाती है उससे। जिन बच्चों की याददाश्त कमजोर होती है, याद नहीं रहता है, पहले जमाने में यही चीजें दी जाती थी। हम नानी के यहाँ जाते थे तो सुबह सुबह यही चीजें हमको खिलाई जाती थी। खिलाई क्या जाती थी, चम्मच में ले लेके ऐसे चटा दी जाती थी। अगर दो साल का बच्चा है तो आप उसको दो पोरा चटाइए, एक साल का है तो एक पोरा चटाइए उसको। छोटे बच्चे की रेमेडी में आपको काली मिर्च और सफेद मिर्च नहीं डालनी है, खसखस और बादाम। अब हम इस सब चीज को पीस लेंगे, पेस्ट बनाएंगे इसका। बीच बीच में इसको नीचे करेंगे। अगर पानी की जरूरत होगी तो इसमें थोड़ा सा पानी भी डालेंगे। ये मिश्रण थोड़ा सूखा सूखा लग रहा है, हमें पेस्ट बनाना है तो हम इसमें थोड़ा सा पानी डालते हैं, थोड़ा थोड़ा करके डालेंगे।
ये देखिए, इस तरह से हमको फाइन पेस्ट बना के तैयार करना है। ये पुरानी चीजें प्रायः लुप्त होती जा रही हैं, तो हमारी ऐसी इच्छा है कि आप अपनी दिनचर्या में कहीं ना कहीं इनको भी थोड़ा सा स्थान दें और फिर इनके फायदे देखिए आप, चमत्कारिक फायदे। कई बार ऐसा होता है हमको पता सब कुछ होता है लेकिन याद नहीं रहता है। मैं आपको इन चीजों के बारे में याद दिला रही हूँ कि हमारी रसोई में ऐसी चमत्कारी चीजें भी हैं जिनका सेवन करने से हम हृष्ट पुष्ट हो जाएँगे और हमारे अंदर बहुत शक्ति का संचार होगा। अब आप देखिए, मैंने इलायची छोटी छिलके सहित डाली है। अगर आप छिलके सहित नहीं डाल, डालना चाहें तो उसके दाने निकाल के डाल दें। मैंने इसलिए डाला कि उसमें फाइबर होता है। अगर आप बच्चों को दे रहे हो तो बच्चों के मुँह में आए या तो बिल्कुल फाइन पेस्ट बना दो कि वो छिलके की कहीं पे रेशा नहीं आए। अगर रेशा आने की संभावना है तो आप उसके बीज डालिए। वन स्टेप तैयार हो गया है हमारा, भिगोने से लेके पीसने तक का। आप चाहो तो ये पेस्ट ऐसा ही फ्रिज में रख सकते हो, सात आठ दिन तक आपका चल जाएगा। मैं तरीका बता रही हूँ कि आपको खाना कैसे है। हमने एक कढ़ाई चढ़ाई है, उसमें एक चम्मच घी डालेंगे। एक चम्मच भी नहीं, आधा चम्मच। आप मेंबर के हिसाब से डालिए। अगर दो लोगों के लिए बना रहे हैं आधा चम्मच डालिए, और अगर घी का परहेज है किसी को तो आप दो बूंद घी डाल के भी इसको छौंक सकते हैं। तो मैं दो लोगों के लिए बना रही हूँ, तो आप देखिए मेंबर के हिसाब से क्वांटिटी बढ़ाते जाइए। इसको गरम गरम ही खाना है, ठंडा करके नहीं खाना है। तो मैं अब इसमें एक चम्मच ये पेस्ट डालूँगी और इसको थोड़ा सा ऐसे कर लूँगी। एक तरीका तो ये है कि आप इसको निकालिए ऐसे और इस पे काला नमक, थोड़ा सा ब्लैक सॉल्ट डाल के और हाथ से इसको ऐसे ऐसे करके घोट के यूँ यूँ करके और चाट लीजिए और बच्चों को चटा दीजिए। इस तरह से आपको घोटना है इसको और चाट लीजिए उंगली से। कुछ भी खाने से पहले, मतलब नाश्ता करने से पहले इसको चाट लो और तुरंत नाश्ता कर लो या दो चार मिनट बाद कर लो, दो चार मिनट तो लग ही जाते हैं। पहले इसको चाटो, ये पूरे शरीर में रम जाएगा। और इस तरह का बादाम आप छोटे बच्चे को भी चटा सकते हो। अब दूसरा तरीका बता रही हूं, इसको थोड़ा गर्म करना। घी तो आप वन फोर्थ छोटा चम्मच भी डाल सकते हो, इसमें घी का ज्यादा महत्व नहीं है। बस ये है कि इसको गर्म करके ही खाना है, इसको ठंडा नहीं खाना है। अब ये गर्म हो गया, अब हम इसमें एक कप दूध डाल देंगे। इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
और आप स्वादानुसार शुगर डाल सकते हैं इसमें। मैंने वन फोर्थ चम्मच शुगर डाली है। ये हमने प्री मिक्स तैयार किया है। आप चाहो तो इसको हल्का सा भून के, जैसे अभी कढ़ाई में मैंने भून के आपको दिखाया, भून के डिब्बे में करके रख लो। सुबह दूध गर्म करो और दे दो, या अगर नमकीन चटाना है आपको, नमक डाल के ज़्यादा फ़ायदा करता है, वो चाटने से चम्मच में करके घोट के काला नमक डाल के और बच्चों को चटा दो। तो ये प्री मिक्स तैयार कर दिया है, चाहो तो इसे भून के रख लो और चाहो तो किसी डिब्बे में भर के ऐसे ही रख लो, ये आपका आठ दस दिन तक खराब नहीं होगा फ्रिज के अंदर। तो ये हमारी होम रेमेडी तैयार हो गई। अगर आपको अच्छी लगी हो तो आप लाइक और शेयर कीजिए और कमेंट्स में लिख के हमें बताइए कि आपको कैसी लगी। और कम से कम एक महीना सेवन करना, उसके बाद रिज़ल्ट आना चालू होता है। आयुर्वेद किसी भी बीमारी को ऊपर से ऊपर नहीं, थोड़ी देर की राहत नहीं देता है, बल्कि अंदर से जड़ से निकाल के फेंकता है। तो जड़ से सफ़ाई करने के लिए थोड़ा सा टाइम चाहिए होता है। आप पेशेंस से खाइए, बच्चों को दीजिए आप, फिर देखिए इसके चमत्कारिक फ़ायदे। Thank you for watching. मिलते हैं इसी तरह के दूसरे वीडियो के साथ। तब तक आप अपना ध्यान रखना। Bye bye.